जब इंसान के पास पैसा आ जाता है तो इंसान ऊल जलूल हरकतें करने लगता है और यह बात सत्य है। बहुत सारे ऐसे केस समाज के अंदर होते हैं, जब इंसान पर पैसा आ जाता है तो इंसान पागल हो जाता है और पागल होकर उल जलूल हरकतें करने लगता है। आज की घटना में एक किसान का कुछ एकड़ ज़मीन बिकता है और ज़मीन बिकने के बाद 22 करोड़ रुपए उसके घर पर आते हैं और जैसे ही 22 करोड़ रुपए उसके घर पर आते हैं तो उसका जो बेटा अब तक पढ़ाई लिखाई कर रहा था, नौकरी की तैयारियों में लगा हुआ था, वह उन पैसों को देखकर एकदम से चकाचौंध हो जाता है और फिर वह उन पैसों के बलबूते पर पढ़ाई को छोड़ करके अय्यासी, मौज मस्ती, दादागिरी, गुंडागर्दी इस तरह का कृत्य करने लगता है दोस्तों। उसके बाद पैसे के गुरूर में, पैसे के नशे में आकर वह दो कत्ल कर बैठता है और उसकी जो पत्नी होती है वह एक तरह से वैश्या बन जाती है। पैसे के पीछे बहुत सारी बुराइयाँ होती हैं। आज इस घटना से हम समझेंगे दोस्तों। नमस्कार, मैं हूँ सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना Haryana ke gurugram के पालम विहार थाना क्षेत्र में एक दौलताबाद इलाका पड़ता है। दौलताबाद इलाका के अंदर देवेंद्र सिंह नाम का एक व्यक्ति रहा करता है, जो कि भारतीय सेना में सूबेदार है और सिक्किम शहर में उसकी पोस्टिंग है। उसकी पत्नी बिमला, उसका बड़ा बेटा सचिन जो कि 24 साल का है, छोटा बेटा जिसका नाम मोहित होता है वह 21 साल का है। और इनके ही घर में जो देवेंद्र सिंह है उसका साला जिसका नाम नाहर सिंह है वह रहा करता है। उसके पास ज़मीन जायदाद खूब है लेकिन उसने शादी नहीं की है और वह पीछे से इस्लापुर गांव का रहने वाला है, बहुत ही अमीर है। और उसकी तीन बहनें हैं, जिसमें से सबसे छोटी बहन जिसका नाम बिमला है वह बिमला के घर पर ही रहा करता है और अपने दो भांजे सचिन और मोहित इनके साथ रहा करता है। दोस्तों, एक दिन 25 अगस्त 2015 की शाम थी और शाम को gurugram में वह 7 बजे नाहर सिंह और अपने भांजे मोहित को लेकर के, और मोहित का एक दोस्त होता है सक्षम, इनको लेकर के gurugram के सेक्टर 25 में एक कैफ़े में बैठकर कॉफ़ी पी रहा था। ये सारे लोग कॉफ़ी पी रहे थे बैठ करके, खुशी मना रहे थे। तभी क्या होता है, वहाँ पर अभिषेक जिसकी उम्र 21 साल होती है और उसके तीन दोस्त, एक मन्ना, दीपांकर और नीतीश, ये वहाँ आ धमकते हैं। और अभिषेक उस नाहर सिंह के भांजे मोहित का दोस्त था, पुराना दोस्त। अब ये चार लोग यहाँ पर आ धमकते हैं, अभिषेक, उसके तीन दोस्त, और यहाँ पर इन दोनों के बीच में पिछली दुश्मनी चल रही थी। अब इनकी कुछ बात को लेकर के कहासुनी हो जाती है। कहासुनी इतनी बढ़ जाती है कि इनके बीच में थप्पड़ चल जाते हैं। और फिर जो अभिषेक आया हुआ था अपने तीन दोस्तों के साथ, अभिषेक अपनी बंदूक निकालता है और मोहित के ऊपर, यानी कि नाहर सिंह के भांजे मोहित के ऊपर बंदूक तान देता है और उसके पेट में कई गोलियां मार देता है।
कई गोलियाँ मारने के बाद वह वहाँ से फरार हो जाते हैं। उसके बाद दोस्तों नाहर सिंह अपने भांजे को संभालता है। पूरे उस कैफ़े में हड़कंप मच जाता है। पुलिस को इन्फॉर्मेशन दी जाती है, पुलिस आती है और नाहर सिंह पुलिस को बताता है कि मेरे भांजे मोहित की हत्या उसी के पुराने दोस्त अभिषेक ने की है, उसने इसके ऊपर गोलियों से फायर किए हैं। पुलिस लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है और मामले की छानबीन में जुट जाती है। पुलिस वहां के सीसीटीवी कैमरों को खंगालती है तो सारा मामला पुलिस की समझ में आ जाता है और पुलिस खबरियों की मदद से हिमगिरी चौक से अभिषेक और उसके तीनों दोस्तों को पकड़ लेती है। इन सबको पकड़ करके अभिषेक से यहाँ पर पूछताछ की जाती है तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा राज खुलता है। दरअसल दोस्तों अभिषेक जो कि धनवापुर गांव का रहने वाला है और उसके पिता का नाम है भानमल। भानमल के पास बहुत सारी ज़मीन है और 2012 में भानमल ने एक छोटी सी ज़मीन का टुकड़ा बेचा था और वह बिका था 22 करोड़ रुपए का। 22 करोड़ रुपए की वह ज़मीन बिची थी। तो यहाँ पर भानमल अपने घर में फोर व्हीलर ले आता है दो, और फोर व्हीलर लाके उनके रहने सहने के ठाट बाट बदल जाते हैं। इधर जो अभिषेक था वह पढ़ाई लिखाई कर रहा था। अब उसको जब इतने पैसे देखते हैं तो वह पढ़ाई लिखाई छोड़ देता है, कहता है कि अब मैं किसकी नौकरी करूंगा, मैं ही दूसरे लोगों को नौकरी दे दूंगा, अब तो मेरे पास इतने पैसे हैं। अभिषेक पढ़ाई को छोड़ करके अब गुंडागर्दी करने लगता है, गाड़ियों में घूमना और लड़कीबाजी करना, पैसे उड़ाना, दोस्तों के साथ घूमना, शराब पीना, अय्याशी करना, यानी कि गाड़ी उसके नीचे होती है और पैसों से उसका जेब भरा रहता है और मौज मस्ती करता हुआ इधर उधर वह घूम रहा होता है। इसी तरह से उसकी दिनचर्या बन जाती है। उधर नाहर सिंह अपने भांजे को नेता बनाना चाहता था। नाहर सिंह का जो भांजा था मोहित, और दोस्तों मोहित की भी वह पढ़ाई छुड़वा देता है क्योंकि नाहर सिंह जो मामा था उसके पास भी बहुत सारे पैसे और धनमाल पूरा था। तो अपने भांजे को नेता बनाना चाहता था तो अपने मोहित भांजे की पढ़ाई लिखाई छुड़वा देता है और उसको बहुत सारे पैसे दिया करता। एक एक दिन में इतने पैसे दे दिया करता है जितना एक आम परिवार एक महीने में खर्चा कर पाएगा, उसका घर का खर्चा चल पाएगा, इतने पैसे वह मोहित को दे दिया करता था। इसी तरह से अब मोहित भी बिगड़ जाता है पूरी तरह से, और मोहित और अभिषेक दोनों दोस्त थे। तो दोस्तों दोनों के पास ही पैसे रहा करते, दोनों ही मौज मस्ती किया करते। अब यहाँ पर मोहित और अभिषेक दोस्त थे, लेकिन एक लड़की की वजह से इनके बीच में दरार पड़ गई थी। अब वो लड़की कौन थी उसके बारे में भी यहाँ पर जानकारी लेते हैं। लड़की जिसका नाम मानसी होता है, जो कि 21 साल की है, पिता का नाम फकीरे लाल और पीछे से वह बिहार की है, पर gurugram में रहकर उसका पिता यहाँ पर जॉब किया करता और किराए के मकान में वह लोग रहा करते हैं।
अब जो यह लड़की होती है मानसी, यह कॉलेज जाती है और कॉलेज में इसकी नज़रें लड़कों से मिलने लगती हैं और लड़कों के साथ घूमने लगती, अय्याशी करने लगती है। पिता को इसकी अय्याशी के बारे में पता लगता है तो बेटी को खूब समझाता है, लेकिन बेटी नहीं मानती है। अब पिता उससे लड़ाई झगड़ा झगड़ा करके बेटी को घर से निकाल देता है और मानसी अब किराए का घर ले लेती है और अब तो उसको खुली छूट थी, कोई रोकने टोकने वाला भी नहीं था। अब वह मौज मस्ती किया करती और जहाँ उसका मन किया करता वहाँ पर घूमा करती, जिस लड़के के साथ उसे मन कर लगता उसी लड़के के साथ घूमने निकल जाया करती। अब दोस्तों वह पब जाने लगती है और पब में खूब एंजॉय किया करती। पब में उसकी मुलाकात एक विक्की नाम के लड़के से होती है। विक्की नाम का लड़का जो कि अभिषेक और मोहित दोनों का दोस्त हुआ करता था। अब विक्की नाम के लड़के से उसकी मुलाकात हो जाती है और उससे मानसी को प्यार हो जाता है विक्की नाम के लड़के से। और विक्की भी मानसी के ऊपर दीवाना हो गया था क्योंकि मानसी देखने में बहुत ही खूबसूरत दिखा करती थी। अब यहाँ पर मानसी का विक्की पूरा खर्चा उठाने लगता है, उनके बीच में संबंध बनने लगते हैं और विक्की ये कहता है मानसी से कि मैं तुमसे शादी तो नहीं कर सकता, लेकिन पूरे जीवन भर मैं तुम्हारा खर्चा उठा सकता हूँ। और मानसी के रूम का रेंट और उसका खर्चा, उसको एंजॉय करने के लिए पैसे, बहुत सारे पैसे उसको दिया करता है विक्की। धीरे धीरे कुछ समय गुजर जाता है, लेकिन दोस्तों मानसी जो कि डाल डाल और पात पात पर बैठने वाली थी, उसका विक्की से मन कहाँ लगने वाला था। अब मानसी का विक्की से मन उछट जाता है और अब कुछ दिन बाद मानसी का मन विक्की से जैसे भर गया तो वह विक्की से दूर रहने लगती है, उसके फ़ोन भी नहीं उठाती है। अब मानसी को अभिषेक यानी कि विक्की का जो दोस्त होता है उससे उसको प्यार हो जाता है, क्योंकि उसको पता लगता है कि अभिषेक तो विक्की से भी ज़्यादा पैसे वाला है और मानसी जो कि पैसों की लालची थी। अब मानसी अभिषेक के साथ घूमने लगती है और विक्की को पता लगता है कि उसके दोस्त अभिषेक के साथ उसकी प्रेमिका मानसी घूमने लगती है। तो विक्की मानसी को समझाता है, लेकिन मानसी समझती नहीं है। और अप्रैल 2012 में अभिषेक और मानसी दोनों कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। दोनों शादी करके अब एक साथ रहने लगते हैं। मानसी को किराए के रूम पर रख दिया जाता है, अभिषेक उसी के पास चला जाया करता है। अब विक्की को पता लगता है कि उसी के दोस्त अभिषेक ने उसकी प्रेमिका के साथ शादी की है, तो वह अभिषेक से लड़ बैठता है और कहता है कि तुम्हें पता नहीं था कि यह मेरी गर्लफ्रेंड है। लेकिन दोस्तों अभिषेक कहता है कि मैंने शादी अपनी मर्जी से नहीं की है, यह शादी उसकी मर्जी से भी हुई है, मानसी भी इस शादी से राजी थी। तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में कहा सुनी हो जाती है। यहाँ पर जो विक्की होता है वह अभिषेक से कहता है कि यह जो मानसी है यह तेरी दौलत से प्यार करती है, देख लेना यह एक दिन तुझे भी धोखा देकर और छोड़कर चली जाएगी। लेकिन अभिषेक तो अभी मानसी के प्यार में अंधा था और वह अपने दोस्त विक्की की बात सुन ही नहीं रहा था। जबकि विक्की की बात सही थी, मानसी लालची लड़की थी, क्योंकि उसको जहां पैसे ज़्यादा देखते हुए वहीं हो जाया करती थी, यानी कि पासा बदल लिया करती थी।
अब यहाँ पर दो साल गुजर जाते हैं और दो साल गुजरने के बाद वही बात होती है जो विक्की ने कहा था, मानसी का अभिषेक से भी मन भर जाता है। और अब यहाँ पर मानसी पब में जाने लगती है और जैसे ही वह पब में जाने लगती है तो अभिषेक को पता लगता है। अभिषेक मानसी से कहता है कि तुम्हें क्या दिक्कत है, पैसों की कमी हो तो बताओ, तुम पब में क्यों जाती हो? अब मानसी यहाँ पर कहती है कि मैं पिंजरे में कैद होने वाली चिड़िया नहीं हूँ, मेरे जीवन के ऊपर कंट्रोल तुम्हारा नहीं हो सकता, मैं अपनी मर्जी से जीऊँगी और तुम मेरे ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकते हो। यह बात जैसे ही मानसी अभिषेक से कहती है तो दोस्तों यहाँ पर अब जो अभिषेक होता है मानसी से लड़ जाता है और मानसी अब अभिषेक से अलग होकर के किराए के मकान में रहने लगती है और पब में जाने लगती है किसी दूसरे आशिक की तलाश में। अभिषेक को यह बात बहुत बुरी लगती है और अभिषेक अब मानसी से बदला लेना चाहता है और बदला लेने की फिराक में अब एक दिन क्या होता है, सेक्टर सत्रह के गंदे नाले पर अभिषेक खड़ा हुआ था और मानसी को फ़ोन करके वहाँ पर बुलाना चाहता है, लेकिन अभिषेक को पता था कि मानसी यहाँ पर नहीं आएगी, इसलिए अभिषेक मानसी से कहता है कि मैंने तुम्हारे लिए आठ तोले का हार बनवाया है और तुम उस हार को लेने के लिए आ जाओ और पुरानी बातों को भूल जाओ। और सेक्टर सत्रह में गंदे नाले के पास अभिषेक उसको बुला लेता है। अभिषेक के साथ उसका दोस्त खुशी राम और उसका दोस्त कपिल वहाँ पर खड़े हुए थे। मानसी वहाँ पर आ जाती है। मानसी देखती है कि उससे दो दोस्त भी वहाँ पर खड़े हैं, लेकिन मानसी को इन बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। आते ही वो कहती है कहाँ है वो हार, लाओ मुझे हार दे दो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अभिषेक उससे लास्ट बार भी कहता है कि तुम सुधरोगी या नहीं सुधरोगी और तुम पब जाना बंद कर दो, मैं तुम्हें खर्चे के पैसे दे तो रहा हूँ। लेकिन मानसी फिर से कह देती है कि तुम मेरे ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकते हो, मैं अपनी मन मर्जी से ज़िंदगी जीऊँगी। तो यहाँ पर धारदार हथियार से अभिषेक उसकी गर्दन पर वार करता है और उसका वहीं पर कत्ल कर देता है। उसके बाद उसके जो दो दोस्त थे खुशी राम और पका कपिल, वह मानसी को हाथ पैर पकड़कर उस गंदे नाले में फेंक देते हैं। दोस्तों अब चार दिन गुजर जाते हैं। चार दिन बाद 9 जुलाई 2014 को वह लाश पानी से ऊपर आती है तैरती हुई। वह लाश तैरती हुई लोगों को दिखाई देती है तो पुलिस को बुलाया जाता है। पुलिस वहां पर आती है, लाश को निकालती है, लेकिन लाश बुरी तरह से सड़ चुकी थी, फूल चुकी थी, उसका चेहरा पहचान में नहीं आ रहा था। तो पुलिस उसकी शिनाख्त करवाने में असफल रहती है और फिर पुलिस उसका अंतिम संस्कार कर देती है और मानसी की फाइल को बंद कर दिया जाता है। दोस्तों पुलिस ने अब अभिषेक को मोहित के कत्ल के जुर्म में पकड़ा था और यहाँ पर पकड़ने के बाद पूछा कि तुमने मोहित को क्यों मारा। तो यहाँ पर अभिषेक ने बताया कि मोहित ने एक बार अभिषेक का मानसी को लेकर के मजाक उड़ाया था, इसलिए अभिषेक ने अपने ही दोस्त मोहित से बदला लेने की सोची, क्योंकि उसने मानसी को भी मारा था तो उसने सोचा कि कानून तो कुछ है ही नहीं, और उसे भी नहीं पकड़ पाया क्योंकि मानसी को मार दिया था तो मोहित को भी मार दूंगा, कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, पैसे बहुत हैं मेरे पास। तो, तो यहाँ पर इसलिए अभिषेक ने मोहित को कैफ़े में चाय पीते हुए उसके मामा के सामने ही गोलियों से भून डाला था। अब पुलिस पूछती है कि मानसी कौन है, मानसी का चक्कर क्या है, तो यहाँ पर सारी घटना अभिषेक पुलिस के सामने बयां करता है और फिर यहाँ पर मानसी का राज खुलता है। तो इस तरह से दोस्तों पैसों के चक्कर में लोग अंधे हो जाते हैं। जिसके पास ज़्यादा पैसा होता है वह बिल्कुल ही बावला सा हो जाता है, उसको सही गलत की पहचान नहीं रहती है, वो पागल बदहवास सा और अय्यासी मौज मस्ती करता हुआ इधर उधर घूमता रहता है और समझता है कि लोगों को वह पैसे से खरीद सकता है, वह कुछ भी पैसे से कर सकता है। लेकिन यह गलत है दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं होता है। और वो बूढ़े बूढ़े बड़ों ने कहा भी है कि पैसे ज़्यादा आने की वजह से इंसान का दिमाग फिर जाया करता है। तो कभी भी पैसे की वजह से दिमाग को ना फेरें। ये संसार है, यहाँ पर हर चीज़, कोई भी चीज़ सथाई नहीं है, हर चीज़ अमिट है, एक ना एक दिन उसको मिटना ही पड़ता है। तो यहाँ पर इस तरह से इस अय्यास अभिषेक को पकड़ा, इसके दोस्तों को पकड़ा, और जो मोहित था वह भी पैसे के चक्कर में इधर उधर घूमता, उसको भी सज़ा मिली, वह भी मौत के घाट उतारा गया। और मानसी जो कि लालची थी, पैसों के चक्कर में भागा करती थी, उसको भी उसके किए की सज़ा मिल गई, उसकी लाश की तो शिनाख्त तक भी नहीं हो पाई। तो ऐसे लोगों के साथ ऐसा ही होता है दोस्तों, ज़मीन पर रहें, धरातल से जुड़कर रहें, हवा में ना उड़ें, वरना हवा में उड़ने वाले ज़्यादा दिन तक हवा में ठहर नहीं पाते हैं। बहुत जल्दी वो धड़ाम से ज़मीन पर गिरते हैं और फिर उनका भांडा फूट जाया करता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसको शेयर ज़रूर कर दिया करें। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।